सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको आशीष दे। आज का वचन जकर्याह चार का छः और सातवें वचन में हम देखेंगे, तब उसने मुझे उत्तर देकर कहा, जरुब्बाबेल के लिये यहोवा का यह वचन है, ना तो बल से और ना शक्ति से, परंतु मेरी आत्मा के द्वारा होगा। मुझ सेनाओं के यहोवा का यही वचन है। हे बड़े पहाड़, तू क्या है? जरुब्बाबेल के सामने तू मैदान हो जाएगा और वह चोटी का पत्थर यह पुकारते हुए आएगा, उस पर अनुग्रह हो, अनुग्रह हो। हालेलुया, आमीन। इस सुंदर वचन में परमेश्वर यहाँ बता रहे हैं कि ना तो बल से और ना शक्ति से, परंतु मेरी आत्मा के द्वारा होगा। तो जैसे आज परमेश्वर उन सब लोगों से बात करना चाहते हैं जो ये सोच रहे हैं कि उनके जीवन में ये जो समस्या है, ये जो विपत्तियां हैं, ये जो बीमारियां हैं, उन्हें ये लग रहा है कि ये पहाड़ जैसी है, या ऐसे लग रहा है कि ये तो हो ही नहीं सकता, ये पहाड़ जैसी समस्याएं तो हमारे जीवन से दूर हो ही नहीं सकती। हमने कितनी प्रार्थनाएं कर ली, कितना कुछ कर लिया, पर अभी तक उत्तर नहीं आया। और ये पहाड़, ये समस्या, ये बीमारी, ये कर्जा, ये कंगाली, बेरोजगारी, ये मेरा सपना घर लेने का, ये कभी भी ये चीजें पूरी नहीं होगी, ये हमारे जीवन से ये समस्याएं, संकट दूर नहीं होंगे। आज परमेश्वर उन सब लोगों से बात करना चाहता है कि तुम मेरे वचन की ओर ध्यान दो। हालेलुया। मैं तुमसे कह रहा हूं, ना तो बल से ना तो शक्ति से, मेरी आत्मा के द्वारा होगा। हालेलुया। मुझ सेनाओं के यहोवा का यही वचन है। हे बड़े पहाड़, तू क्या है? जरुब्बाबेल के सामने तू मैदान हो जाएगा। हालेलुया। परमेश्वर कह रहे हैं, ना तो बल से ना तो शक्ति से, मेरी आत्मा के द्वारा ये पहाड़ मैदान हो जाएगा। ये पहाड़ जैसी बीमारियां जो आपको लग रही है कि आपके जीवन में बनी हुई है, परमेश्वर कह रहा है मेरी आत्मा के द्वारा ये बीमारियां दूर हो जाएगी। हालेलुया। वाह खाला रासा खाला रासा खा। परमेश्वर कह रहे हैं आपके जीवन में जो आपको लग रहा है कि ये समस्या, ये कंगाली कितनी देर से बनी हुई है, ये बेरोजगारी कितनी देर से बनी हुई है, आपको लग रहा है कि मेरे परिवार वाले विश्वास में नहीं आएंगे, मेरा पति, मेरी पत्नी या मेरे परिवार में ऐसा कोई, कोई व्यक्ति जिसके लिए आप दिन रात प्रार्थना कर रहे हो कि वो भी प्रभु के नाम को जाने, आपको लग रहा है कि ये तो इतना बड़ा विरोधी है, ये कैसे परमेश्वर में आ जाएगा। हालेलुया। परमेश्वर आज उन सब लोगों से बात कर रहे हैं कि ना तो ये बल से होगा, ना ये शक्ति से होगा, मेरी आत्मा के द्वारा ये पहाड़ जैसी समस्याएं, ये पहाड़ जैसी बीमारियां, ये पहाड़ जैसे चिंताएं और बोझ आपके जीवन से मैदान हो जाएंगे। बस आज के बाद से आपने इस वचन का प्रयोग करना है। जब भी आपको अपनी बीमारी, आपको अपना कर्जा, आपको अपनी कंगाली, आपको ऐसा लगे कि आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही, उनके लिए कोई रिश्ता नहीं मिल रहा, आपको ऐसा लगे कि आपके पास कोई भी नौकरी नहीं है, आपको ऐसा लगे कि आपका कोई भी अपना काफी समय से, अ, डिप्रेशन में है या पागलपन में है, या आपको ऐसा लगे कि आपके घर में बरकत नहीं है, तो आपने बस इस वचन का प्रयोग करना है। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर कह रहा है ना तो बल से ना तो शक्ति से, मेरी आत्मा के द्वारा ये पहाड़ मैदान हो जाएगा। वो आत्मा जिसने मसीह को मरे हुए में से जिलाया, वो जी उठने की सामर्थ हालेलुया कार्य करेगी आपके जीवनों में। हालेलुया। तो मैं विश्वास करती हूँ ये वचन आपके जीवन में एक बहुत बड़े छुटकारे को लेकर आएगा, क्योंकि इस वचन में परमेश्वर ने साफ शब्दों में कह दिया है कि तुम्हें कोई बल लगाने की जरूरत नहीं है, ना तो बल से ना तो शक्ति से, तुम्हें अपनी कोई शक्ति लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ तुम्हें प्रार्थना करनी है। प्रार्थना के द्वारा, पवित्र आत्मा के द्वारा ये पहाड़ खत्म हो जाएगा। शिराबसा का खालसी के लिए रिमा। आज परमेश्वर आप लोग सब लोगों को इस वचन के द्वारा आशीषित करेगा और मैं विश्वास करती हूँ कि आज बहुत सारे लोगों से इस वचन ने बात की होगी। परमेश्वर चाहते कि आप सब लोग जो दुख में हो, बीमारी में हो, आप अपने जीवन में इस वचन का प्रयोग करते चले जाए। हर वो प्रार्थना का उत्तर आपको मिलेगा जिसके लिए आपने आज तक कितनी प्रार्थनाएं करी। तो आइए हम सब मिलकर आप सब लोगों के लिए एक मन होकर प्रार्थना करते हैं उन पहाड़ जैसी समस्याओं के लिए, ताकि वो पहाड़ जैसी बीमारियां आपके जीवन से दूर हो जाए। पिता परमेश्वर, हम मिलकर आपको धन्यवाद करते हैं प्रभु। आपके वचन में लिखा पिता परमेश्वर, ना तो बल से ना तो शक्ति से, तेरी आत्मा के सामर्थ्य से ये पहाड़ मैदान हो जाएगा प्रभु। आज हम प्रार्थना मांगते हैं प्रभु, जो भी भाई बहन पिता परमेश्वर इस वीडियो को देख रहे हैं प्रभु, एक बड़े विश्वास को उनके अंदर प्रभु तू भेज पिता परमेश्वर, ताकि प्रभु जब ये वीडियो को वो सुने या देखे मेरे पिता परमेश्वर, तेरा पवित्र आत्मा उनके जीवन में कार्य करे प्रभु। जो बीमारियां प्रभु ने लग रही है पहाड़ जैसी मेरे प्रभु, आज मेरे पिता परमेश्वर वो इस पहाड़ को प्रभु आप ना तो बल से ना तो शक्ति से, तेरी आत्मा के सामर्थ्य से पिता ये पहाड़ जैसी बीमारियां उनके जीवन से मैदान हो रही है। हालेलुया। प्रभु कैंसर प्रभु पहाड़ जैसी बीमारियां मैदान हो रही है विद पिता परमेश्वर। हर एक बीमारी प्रभु, चाहे वो लकवे की हो पिता परमेश्वर, चाहे वो गुप्त रोग हो पिता परमेश्वर, हर एक बीमारी प्रभु जो दिमागी हो मेरे प्रभु, जो शारीरिक हो मेरे प्रभु, जो मानसिक हो मेरे पिता परमेश्वर, आप सबके जीवन से प्रभु ना तो बल से ना तो शक्ति से, तेरी आत्मा के समझ से ये सभी बीमारियां इन भाई बहनों के जीवन से दूर हो रही है। परमेश्वर का आत्मा आप सबको कहना चाहता है कि आप वचन की तलवार को अपने हाथों में ले लीजिए, डरने की जरूरत नहीं है। परमेश्वर आपके साथ में है, आज अगर आप बेड पे हो तो उसी बेड पर लेटे लेटे इस वचन का प्रयोग करें, अपनी तलवार को अपने हाथों में ले ले और परमेश्वर से प्रार्थना करें। अगर आप आईसीयू में हैं, अगर आपका कोई अपना आईसीयू में है, हॉस्पिटल में है या घर में बिस्तर में पड़ा है या कोई अपना दुखी है, तो आज इस वचन का प्रयोग करना शुरू करें। हालेलुया। हम प्रार्थना करते ना तो बल से ना तो शक्ति से, तेरी आत्मा के सामर्थ्य से ये भाई बहन जो देख रहे हैं इनके जीवन से कर्जे कंगालियां खत्म हो रही है, बेरोजगारियां खत्म हो रही है, हर एक प्रकार की समस्या खत्म हो रही है। आज हम मिलकर इस वचन की घोषणा करते हैं यीशु मसीह के नाम में। आज हम अपने जीवनों में इस वचन को डिक्लेयर करते हैं। शिरा बसा का खालसी के लिए दीवा। ये जो भाई बहन देख रहे इनके जीवनों में, इनके रिश्तेदारों के जीवनों में, इनके मित्रों के जीवन में आज इस वचन को रिलीज करते प्रभु। कोई भी पहाड़ जैसी समस्या उनके जीवन से मैदान हो रही है प्रभु। शिरा बसा का खालसी के लिए धीमा हिंदा खलरा बसा का विश्वास करते प्रभु, ना तो बल से ना तो शक्ति से पिता, तेरी आत्मा के समर से प्रभु उन लड़के लड़कियों के जीवन में प्रभु अच्छा जीवन साथी आ रहा है प्रभु, जिनके लिए प्रभु वो जीवन साथी ढूंढ रहे हैं। हालेलुया प्रभु, ना तो बल से ना तो शक्ति से, तेरी आत्मा के सामर्थ्य से प्रभु वो परिवार के सदस्य जिन्होंने यीशु मसीह को उद्धारकर्ता नहीं माना, उद्धार नहीं पाया, वो भी उद्धार पा रहे प्रभु, क्योंकि ये कार्य प्रभु आपकी आत्मा के द्वारा होगा प्रभु। जब हम लोग आपके सामने प्रार्थना करेंगे, आपके वचन को बोलेंगे प्रभु, तो पवित्र आत्मा प्रभु कार्य करेगा, ना बल कार्य करेगा ना शक्ति कार्य करेगा, वहां पवित्र आत्मा आपका वचन कार्य करेगा। ना तो बल से ना तो शक्ति से, तेरी आत्मा के सामर्थ्य से प्रभु लड़ाई झगड़े हमारे जीवन से खत्म हो रहे हैं, परिवारों के जीवन से खत्म हो रहे हैं। आज से आप इस वचन को डिक्लेयर करना शुरू कीजिए। आप सबके जीवनों से प्रभु शांति को खत्म कर रहे हैं आत्मा के द्वारा। हालेलुया। धन्यवाद करते हैं मेरे पिता परमेश्वर कि आपने प्रभु इन सब लोगों के लिए जो प्रार्थनाएं हमने एक मन होकर करी प्रभु आपने सुन ली है मेरे पिता परमेश्वर। इन सब लोगों को पिता परमेश्वर जो देख रहे प्रभु, जो तेरे बेटे बेटियां हैं मेरे प्रभु, इनके जीवनों में आपने इस वचन को पूरा किया प्रभु, पहाड़ जैसी समस्याओं को खत्म करा। हम धन्यवाद देते हैं, सबको तेरे हाथों में सौंपते मेरे और प्रभु हम सबके परिवारों को आपके हाथों में सौंपते हुए प्रभु इस प्रार्थना को यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। प्रभु आप सबको आशीष दे। जय मसीह की।